तो दोस्तो आज का मौसम भूती खराब हो रहा है कि बदे तो हल्की फूल की धूपा रिखे लगता है फेर से मौसम खराब होने वाला है यहां पे आग जला रहा है गाई के खाने के लिए उसी गरम कर रहे हैं यहीं मक्य के दाने इन्हें फीसा जाएगा इसमें थोड़ा मड करता हूं अपने यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज का मौसम बहुती खराब हो रुका है खराब के वज़े तो हल्की फिल की धूप आ रिखिया है कल तो बहुत ज्यादा तेज दूप थी पर आज मौसम थोड़ा घड़वड़ा जैसा गया है मैं अभी सुबे के बजने साड़े नौ और धूप एसी आ रिकिया है धुंद लगा है कल तक मौसम साफ था आज बादल लगे हैं लगता है फिर से मौसम खराब होने वाला है आज यकल वैसे बारिस तो बता नहीं रखी थी बारिस 25 की बताई थी उस दिन हुई नहीं तो मौस करते हैं मौसम अगले दिन का कैसा होता है तो दोस्तों इसी के साथ करते हैं आज की दिन की सुरुवात तो दोस्तों बनाते हैं सुबे का नास्ता मैकरोनी मनाते हैं अभी तो दोस्तों मेरी चाहा और रोटी मैकरोनी दोनों ते ग्यार है कि खाते हैं इस मौसम में चाह के सा मैं क्रोनी तो दोस्तों खाना तो खा चुका हूं और अभी भानु ने यहां पर आग जला रखाया है गाय के खाने के लिए उसे गरम कर रहे हैं भानु लाएगा गाय बच्चों को आज हो मैं जरा कपले दो रहा था अपने क्योंकि कल बज गए थे दो चार तो इन्हें दोने कपड़े ठीक है तो दोस्तों मौसम आज भी वैसी है जैसे सुबह था अभी धूप आरिया जा रही है ऐसी हो रहा है कल तो भूख ज्यादा गर्मी थी पर आज नहीं आज ठंडा है तो दोस्तों यह आज गए हैं भागते वे मम्मी बादरी है यह रख दिया था इनका काना जो भी गरम किया था ममी ने भादू लिया आए नहीं और छोटे उस्ताद दूद्ध पीने में लग गया गाएगा तो मशीन में कपड़े रखे तो मैं ऐसी चले गया गड़ेदा के महां तो अभी शुकाने के लिए रखे हैं उसमें खोल के ही चले गया था ऐसी बिना बताए तो दोस्तों अभी खा रहा हूं आमला बैठके धूप तो आने दी तो थोड़ा आमला खा लेता है इसके बाद प्येंगे पानी थोड़ा मीठा लगेगा मजा एक बहुत अच्छा ममी ने दे रखेंगा है जन्हों नीकालने के लिए जन्हों बोले तो भुट्टा मक्का यहरे इनहें निकालना है मैं बहानू ये बाद में बीच का काम आएगा बहुने का मक्का को गएगे ये निकालने साइद इसको पीस के इसकी आठा टाइप का बनाएंगे इसका तो दोस्तों यह चील चुगे हैं यह लाश्ट बचा है यह मक्य के दाने इन्हें पीसा जाएगा इसमें थोड़ा मडवे के दाने रखेंगे और आधा दाइक किलो चने तो इसका पीस के बनाए जाएगा इसका आठा फिर मम्मी खाएंगे इसकी रोटियां उसने अपने लिए ही निकाल लगें इनकी जब एक कच्छे हो थे ने इनके चिलहड बनाद की रोटी होती है नो पीसकर उसको भी मैंना के खाते थे मज़ा आता था एक द दोस्तों अभी बज रहे हैं चार और अभी धूप दिखने को मिल रही है थोड़ा चमकती होई धूप और बादल तो लगए ही है फिर भी अभी नीचे साइद बाड़िस हुई थी सायद थोड़ा देर पहले और हलकालका मौसम साफ हो ही रहा है तो दोस्तों अभी चलते है थोड़ा देर में धड़कवा वहां सारा समान रामनेगर से तुस्ते लेने चलेंगे ठीक है तो दोस्तों हम पहुंच गए अभी धड़कवा समान तो ले लिया है एक गाड़ी और आ यह बस उससे वी समान देते फिन निकल थे घर को में आपारास ठीक है कि वह यह रहां कि एक दुकान, दो दुकान, और जो यहां से नजारा दिखता है, वह इस परकार, और अभी धुन्दा है नीचे, क्योंकि अभी बादल लगे थे, तो दोस्तो गाड़ी आ चुके हमारी बस, यो आई बस अपनी, तो दोस्तो घर तो पहुंच चुका हूं, मैं परस समान लेके आ शाम देगार साई थी, तो सूरज भी थोड़ा देर मत चपने वाला है, और मौसम थोड़ा हलका हलका साफ हो रहा है, बादल हलके हट रहे है, तो दोस्तो तक तक तापते हैं आग, और अभी का मौसम काले बादल है, आँच, क्या पता राध को बारी सो, हो सकती है, वैसे द ठर्ण भी होई रही है, तो दोस्तो आज की वीडियो करते ही है, फिर एंड मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में, आपको वीडियो अच्छे लगी, तो लाइक, कमेंट, सेर, और सब्सक्राइब, चरू करना, टाडा, बाई बाई